Top 10 Cutest Dog कुट्टे पालने का शौक हर किसी को होता है और हो भी क्यों न? कुट्टे इतने लॉयल जो होते हैं लेकिन अगर कुट्टे लॉयल होने के साथ साथ क्यूट भी हो तो हर कोई इनको पालना चाहेगा इसलिए आज हम आपको Top 10 Cutest Dog के बारे में बताने वाले हैं इस लिस्ट में कुछ कुट्टे तो ऐसे हैं जिनको देखना तो दूर उनके बारे में आपने कभी सुना भी नहीं होगा तो चलिए अब आपको हम मिलवाते हैं दुनिया की क्यूट क्यूट डॉक से नमबर 10 माल्टीस माल्टीस प्रजाती का ये कुट्टा बहुती क्यूट और खुबसूरत होता है इसके शरीर पर सफेद रंग के सिल्की और लंबे बाल होते हैं जो कि इसकी खुबसूरती को और भी बढ़ा देते हैं ये देखने में जितना प्यारा है उससे कई ज़ादा ये एनरजेटिक भी रहता है ये देखने में इतना ज़ादा क्यूट है कि अगर आप इसको एक बार देख लो तो आपका मन इसको अपने घर में लाकर पालने का करेगा इस लवेवल डॉग का प्राइस 30,000 रुपे से लगा कर 1.2 लाक रुपे तक है सफेद फरवाला ये कुट्ता देखने में बहुत ही खुबसूरत है इस कुट्ते की ऐसी बहुत सी खासियत है जो इसको बहुत ही खुबसूरत और एडॉरेबल बनाती है इन कुट्तों की एक खास बात ये है कि ये अपने ही सुर में गाना गाते हैं भले ही ये गाना सुनने में अच्छा ना हो लेकिन इनको गाते हुए देखकर बहुत ही अच्छा लगता है इस खुबसूरत डॉगी की लिप स्ट्रक्चर उपर को उल्टी हुई होती है जिसकी वजह से अगर ये शांती से भी बैठा हो तो ऐसा लगता है जैसे की स्माइल कर रहा हो इनकी ये खास बात तो आपको इनकी और एट्रेक्स जरूड करेगी अगर आप सेंट बर्नाड प्रजाती का कुट्ता पालते हैं तो आपको डरने की कोई जरूवत नहीं है बलकि डर तो बाहर के लोगों को लगना चाहिए ये कुट्ता बहुत इंटेलिजन्ट, लवेबल और केरिंग होता है ये जितने प्यार से बड़ों के साथ खेलता है, उतने ही प्यार के साथ छोटे बच्चों के साथ भी खेलता है ये देखने में बेहदी कुपसूरत और क्यूट डॉगी है ये कुट्ते, पहाड और बर्फ पाली जगा पर आसानी से रह सकते हैं इस कुट्ते को जादा देखभाल की जरुवत भी नहीं पड़ती, इसलिए आप इसको आसानी से पाल सकते हैं लंबे कान और लंबे शरीर के साथ ये कुट्ता देखने में काफी एट्रेक्टिव लगता है साथ ये देखने में कुछ-कुछ बकरी के जैसा भी लगता है लेकिन ये बहुत ही क्यूट डॉक है, जिनको पालने का मन हर किसी का होता है खुबसूरत होने के साथ-साथ ये बहुत शरार्ती भी है इनकी शरार्ते सब का ध्यान इनकी ओर एट्रेक्ट करती है वैसे तो ये बहुत छोटे से होते है लेकिन इनको भूग बहुत लगती है पूरे दिन खाते रहने की वज़ा से ये कुटे जल्दी मोटी हो जाते है जिसकी वज़ा से ये हल चल भी नहीं कर पाते लेकिन मोटे होने पर ये और भी जादा क्यूट लगते है नमबर च्छे बेगल जब बात खुबसूरत और क्यूट कुट्टों के आती है तो हम बेगल को कैसे भूल सकते हैं ये कुट्टे क्यूट होने के साथ साथ बहुती ब्रिलियन भी होते हैं ये अपने मालिक का बखू भी ध्यान रखते हैं उनकी रखवाली में ये अपनी जान भी दे सकते हैं इन कुट्टों का सेंस ओफ स्मेल भी बहुत स्टॉंग होता है ये किसी भी चीज़ को थोड़ी सी स्मेल से उसको पहचान सकते हैं वैसे तो ये कुट्टे बहुती समझदार होते हैं लेकिन अगर आप इनको घर पर रखना चाहें तो इन्हें थोड़ी ट्रेनिंग की जरुवत पड़ती है गोल्डन रिट्रीवर कुट्टे की प्रजाती के बारे में तो आपने सुना ही होगा इसमें ऐसी बहुत सी खास बात है जिसको पालतू कुट्टे के लिए बहतर बनाती है ये कुट्टा समझदार है, वफादार है और देखने में भी बहुत खुबसूरत है इसकी क्यूटनेस की वज़ा से हर किसी का मन इसको पालने का होता है ये कुट्टा क्यूट होने के साथ साथ बहुत शैतान भी होता है इसे रास्ते में जो भी सामान मिलता है ये उसे उठाकर भाग लेता है ये इतना मासूम होता है कि अगर आप इसे पालते हो तो शायद ही आप का मन किसी दूसरी प्रजाती के कुद्टे को पालने को करेगा नमबर चार पॉमेरेनियन ये कुटा क्यूट और मासूम होता है इसकी शैतान हरकते इतनी जादा खुबसूरत होती है कि वो सब का ध्यान अपनी और आकरशित कर ही लेती हैं ये सफेद रंग के बहुती छोटे से डॉगी होते हैं जिनके शरीर पर फर होते हैं ये छोटे होन क्यूटे स्टॉक की ये प्रजाती चाइना से बिलॉग करती है ये कुटा देखने में इतना खुबसूरत और प्यारा है कि आपका मन भी इसे पालने को जरूर करेगा इन कुटों को देखने में ऐसा लगता है जैसे कि किसी ने टावल को इखटा करके रख दिया हो इनकी र सेल टेरियर इस कुटे के क्यूटनेस को देखने के बाद आपकी सारी धकान खत्म हो जाएगी ये इतना खुबसूरत होता है कि अगर आप इसे पालते हैं तो आपके होटों पर हमेशा है स्माइल रहीगी ये इतना शरार्ती होता है कि आपको दिन बर हसने पर मजबूर कर ये बहुत ही फुर्टीले और तेज होते हैं ये कुत्ते मासूम होने के साथ साथ इमोशनल भी होते हैं अगर आप इनको कुछ समय के लिए घर पर अकेला छोड़ देते हैं तो उसके बाद आपको इन्हें मनाने में समय देना पड़ता है इनका रूटना मनाना छोटे कर ही लेते हैं इन कुत्तों की खास बात ये है कि इनको गुस्ता बहुत ही कमाता है जिसकी वज़ा से ये बच्चों के साथ रहने के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं ये कुत्ते अपने मालिक का खराब मूट को ठीक करने में भी मदद करते हैं उम्मीद है आपको हमारी य वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको एक लाइक जरूर करें और हाँ हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आप इन डॉकीस में से किसको पालने की प्लाइनिंग कर रहे हैं साथ ही और ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले